शादी में डांस, फरवरी के महीने में रोमांस और CSIR का क्वेश्चन पेपर आ जाने के बाद लोगों का एनी चांस काफ़ी फेमस है। जी हाँ, काफ़ी सारे learner's अब इधर उधर भटक रहे होंगे, is there any chance, क्या कोई भी चांस है? तो ऐसा क्वेश्चन जो है आपके मन में अराइज हो रहा होगा क्योंकि आपने आंसर की को मैच किया होगा और आंसर की से मैच करके आपके पास कुछ नंबर आया होगा और आपके मन में उत्सुकता जगी होगी कि आखिर ये expected cutoff होगा क्या और इस expected cutoff से क्या हम आगे हैं या क्या हम पीछे हैं। सो, जितने भी लर्नर इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी से यह विनम्र निवेदन है कि ये वीडियो देखने के बाद आपके पास ऑलरेडी इस expected cutoff, अनुमानित जो कट ऑफ है जो virendra singh ने आपको दिया है, इसको देख के आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि कोई चांस है या नहीं है। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एनी चांस एनी चांस लिखना या टेलीग्राम या कहीं पे भी मेरे को मैसेज करने से बेहतर है आप इस वीडियो से या इस कट expected cutoff से जो है अपने एनी चांस का आंसर पा सकते हैं। तो जी हाँ, मैं लेके आया हूँ expected cut off for CSIR 2022, जो फरवरी में एग्जामिनेशन हुआ था, आखिर उसका expected cutoff होगा क्या? जी हाँ, उसका expected cutoff यहाँ पे आप देख सकते हैं। JRF के लिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी में अप्रॉक्सीमेटली 112 से 116 मार्क्स। वैसे तो एनटीए स्कोर के एनटीए जो होगा या CSIR score, जो एनटीए का स्कोर होता है उसके बेसिस पे कट ऑफ रिलीज करेगा, लेकिन अभी आप अनुमानित कट ऑफ नहीं निकल सकते स्कोर के बेसिस पे, लेकिन मार्क्स के बेसिस पे ऑन एन एवरेज पेपर देखा गया तो शिफ्ट वन में इजी टू मॉडरेट और शिफ्ट टू में मॉडरेट टू टफ के आसपास पेपर था अप्रॉक्सीमेटली अगर पार्ट सी की बात करें तो। सो ओवरऑल जो कट ऑफ बनेगा, जो मेरे पास अनुमानित डेटा है उसके अकॉर्डिंग आपका ये जाएगा JRF के लिए 56 टू 58 फॉर जनरल, EWS के 49 टू 51% यानी 98 टू 102 मार्क्स। उसी तरीके से OBC, SC, ST और PWD भी दिया गया है। सिमिलरली आप लेक्चररशिप का भी यहाँ पे देख सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली कट ऑफ क्या बनने वाला है। तो आप JRF के लिए ऑप्ट किए थे या लेक्चररशिप के लिए ऑप्ट किए थे, आप अप्रॉक्सीमेटली यहाँ से जो है देख सकते हैं और स्पेसिफिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आप इस कैटेगरी से ऊपर हैं, इस नंबर से ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं या कम स्कोर कर रहे हैं। अगर इस नंबर से ज़्यादा आप स्कोर कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपका चांस बनता है, और अगर इससे कम है तो भी हो सकता है क्योंकि ये अनुमानित कट ऑफ है, ये ध्यान ध्यान रखा एक्सपेक्टेड है, प्रिडिक्टेड है, ऐसा नहीं कि ये एक्चुअल कट ऑफ है। Actual cut off CSIR release करेगा कुछ दिनों बाद जब वो रिजल्ट के फॉर्म में चीजें लेके आएगा। सो जी हाँ, ये रहा CSIR का expected cutoff. अगले वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा कुछ और बातों के लेके। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन, स्पेशल क्लास में मैं 25 फरवरी को 12 बजे दोपहर में एक क्लास लेके आ रहा हूं जिसमें आपकी जो क्वेश्चंस होंगे उनको CSIR को उनको सॉल्व किया जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं गूगल फॉर्म भी दूंगा जिसको भर के आप अगर कोई क्वेश्चन चाहते हैं कि मैं उनको देखूं कि वो चैलेंज करने लायक है या नहीं है, तो भी उस गूगल फॉर्म में वो क्वेश्चन अपलोड कर सकते हैं और अपना एक्सपीरियंस जो है मेरे साथ शेयर कर सकते हैं उसी गूगल फॉर्म के साथ। वो गूगल फॉर्म इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुक्रिया, ये रहा expected cut off, is there any chance, खुद देखिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये expected cutoff आपको कितना रिलेवेंट लगता है कि हाँ ऑलमोस्ट पेपर इसी हिसाब से था, इसी हिसाब से कट ऑफ जाना चाहिए, तो अगर आपको ये लगता है तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care and all the best.